हेलो दोस्तों, welcome to Seed IT solution YouTube channel. और दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों के लिए काफी बड़ी अपडेट मैं लेके आया हूं। खासकर दोस्तों आप लोगों में से कुछ दिनों पे बहुत से लोगों की ये हमेशा कमेंट रहते हैं कि हम डिफरेंट कंपनी में अप्लाई तो करते हैं बट उन कंपनी की तरफ से कोई भी फीडबैक नहीं आता है, मतलब हम किसी तरह का कोई टेस्ट में अपेयर नहीं हो पाते हैं और हमारी कोई, हमको कोई अपॉर्चुनिटी उन कंपनियों में नहीं मिल पाती है। तो आज की वीडियो में दोस्तों आपके लिए जो मैं अपडेट लेके आऊँ ना, इसमें आप लोगों को डायरेक्ट टेस्ट देने का मौका मिलने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आप लोगों को इमीडिएट ज्वाइनिंग भी देखने के लिए मिलेगी। टेस्ट दोस्तों कल मतलब 25 जनवरी को ही होने वाला है, तो आप इसका जरूर हिस्सा बनिएगा। खासकर वो लोग दोस्तों जो कि IT company में अपनी प्लेसमेंट पाना चाह रहे हैं और एसडी रोल के लिए अपनी प्लेसमेंट पाना चाहते हैं, चाहे वो पाइथन हो, जावा हो, वेब डेवलपमेंट हो, फुल स्टैक डेवलपमेंट हो, उसमें अगर आपको प्लेसमेंट चाहिए तो ये अपॉर्चुनिटी सिर्फ आप लोगों के लिए है। इसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ फुल टाइम रोल ही नहीं बल्कि इंटर्नशिप रोल के लिए भी हायरिंग की जा रही है। और इसी इंटर्नशिप को अगर आप कंप्लीट करेंगे तो आप लोगों को इन कंपनियों में पीपीओ मतलब प्री प्लेसमेंट ऑफर भी मिल जाएगा। काफी अच्छा स्टाइपेंड आपको इस दौरान मिलेगा और आप लोगों के जॉब के अच्छे चांसेस में होने वाले हैं। सिक्स LPA तक तक का आपको पैकेज में मिल सकता है और अगर आप 21, 22, 23 बैच के स्टूडेंट हैं तो आप इसमें हिस्सा ले सकते हैं। वीडियो में आगे डिटेल में मैं आपको हर एक चीज के बारे में क्लियर कर रहा हूं। वीडियो पसंद आएगी लाइक करिएगा। व्हाट्सएप ग्रुप और Telegram ग्रुप से अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया उसे तो उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे आपको इस तरह के अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलते हैं। हर अपडेट के बारे में चलते हैं दोस्तों, टोटल पांच अपॉर्चुनिटी है और लास्ट में जरूर बने रहिएगा क्योंकि अप्लाई करने का तरीका थोड़ा अलग होने वाला है और किस तरह के क्वेश्चन पूछेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। तो जल्दी शॉर्ट में मैं आपको पांचों के बारे में बताना स्टार्ट करता हूं। कौन सी कंपनियां यहां पे हमें देखने के लिए मिल रही है इसके बारे में बात कर लेते हैं। पहली कंपनी दोस्तों जीएम वेयर है, जिसमें दोस्तों फ्रेशर रोल की हायरिंग चल रही है, मतलब 22, 23 वाले अप्लाई कर पाएंगे, 21 वाले भी इसमें पार्टिसिपेट वैसे कर सकते हैं। पाइथन जेंगो रोल के लिए यहाँ पे हायरिंग चल रही है दोस्तों, बैकएंड डेवलपर के लिए रोल के लिए यहाँ पे हायरिंग चल रही है। मैक्सिमम पैकेज आपको 3.5 LPA का इसमें मिल सकता है और इसमें अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं तो अप्लाई करने का प्रोसेस आगे वीडियो में आपको मैं क्लियर करूंगा। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी दोस्तों बिरसा टेक्नोलॉजी की तरफ से हमें देखने के लिए मिल रही है। यहाँ पे एसडी रोल के लिए हायरिंग चल रही है, वेब डेवलपर रोल के लिए हायरिंग चल रही है, dot net developer, full stack development, SDET role के लिए हायरिंग चल रही है। इसमें दोस्तों आप लोगों को इंटर्नशिप भी ऑफर किया जा रहा है और यहाँ पे आपको सिक्स LPA तक का पैकेज ऑफर हो सकता है। मैं आपको बता दूं इसके लिए अगर आप 22, 23, 24 बैच के स्टूडेंट है तो आप इसमें हिस्सा ले सकते हैं। और सबसे अच्छी बात इसमें यह भी है दोस्तों कि इसमें अगर आपका बी में 55% है तो भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के बारे में आपको मैं बताता हूं दोस्तों, जो कि हमें अभी बफर जीरो की तरफ से देखने के लिए मिल रही है। बैंगलोर लोकेशन के लिए हायरिंग ले रहे हैं, फ्रेशर रोल के लिए है। इस, इस शुरुआत में दोस्तों इंटर्नशिप आपको कराएंगे जिसमें ट्वेल्व के का आपको स्टाइपेंड ऑफर किया जाएगा। उसके बाद इसी कंपनी में आप लोगों को प्री प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटी भी मिलने वाली है। और इसमें आपको मैं बता दूं कि B, BTech, BCA, MCA, BCA, MCA वाले भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो काफी अच्छा मौका है दोस्तों, मिस मत करिएगा। इसके अलावा अगर आप अप्लाई करना चाह रहे हैं नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के लिए, जो कि दोस्तों डिजिटाइज की तरफ से ऑफर की जा रही है और इसमें मैं आपको बता दूं जीरो से वन ईयर मतलब कि 22 वाले और 23 और 21 वाले अप्लाई कर पाएंगे। पूरी लोकेशन हायरिंग चल रही है। फोर LPA का पैकेज आपको यहाँ पे ऑफर किया जाएगा। वेब डेवलपर का रोल यहाँ पे निकल के सामने आ रहा है। नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी दोस्तों मैं आपको बता देता हूं नीमैप इन्फोटेक की तरफ से है, जिसमें आप लोगों को फ्रंट एंड और बैक एंड डेवलपर रोल के लिए हायर किया जा रहा है। React JS, dot net, back end developer, Python, Node JS, Angular developer, DevOps engineer के लिए हायरिंग चल रही है। फ्रेशर और इंटर रोल के लिए यहाँ पे हायरिंग चल रही है। तो इंटर्नशिप और फ्रेशर रोल दोनों के लिए यहाँ पे अपडेट है दोस्तों, जरूर इसका हिस्सा बनिएगा। कॉलेज के स्टूडेंट है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, रिसेंट पास आउट है तो भी आप इसका हिस्सा ले सकते हैं। इसमें भी आपको स्टाइफंड फिफ्टीन के दिया जाएगा, उसके बाद आपको प्री प्लेसमेंट ऑफर इस कंपनी पे मिलने वाला है। अगर बात कर लीजिए इन पांचों कंपनी में अप्लाई करने की क्या अलग अलग टेस्ट देना होगा, तो यहीं पे सबसे अच्छी बात ये दोस्तों कि इन पांचों कंपनी में अगर आप प्लेसमेंट पाना चाह रहे हैं तो कोई अलग से टेस्ट नहीं देना है, एकमात्र टेस्ट आपको देना है जो कि है दोस्तों GeeksForGeeks के प्लेटफॉर्म पे। jobathon मैं आपको रेगुलर बता रहा हूं दोस्तों कि यहां से लोगों के रेगुलर प्लेसमेंट हो रहे हैं और आप लोगों को प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी में आसानी से प्लेसमेंट चाहिए तो डायरेक्ट आप jobathon में पार्टिसिपेट करिए और अपनी जॉब यहां से ले लीजिए। यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये होने वाला है ट्वेंटी फर्स्ट जैन को। इसकी टाइमिंग मैं आपको बता दूं शाम को आठ बजे से चालू होगा, टेन थर्टी तक का टाइम आपको मिलेगा। जरूर हिस्सा लीजिएगा, पार्टिसिपेट करिएगा, सिलेक्शन हो ना हो। सबसे अच्छी बात यह मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जिस तरह की क्वेश्चन आप इसमें सॉल्व करेंगे वो आगे आपको प्लेसमेंट क्लियर करने में भी मदद करेगा। साथ में jobathon बार बार होता रहता है तो आप लोगों की एक अच्छी प्रैक्टिस भी इसमें हो जाएगी। ये पांच कंपनियों की आपको दोस्तों लिस्ट यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहे हैं। इसके अलावा मैं बता दूं कि इस एग्जाम में आपसे थ्री DSA के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फाइव एमसीक्यू प्रोग्रामिंग लॉजिक के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फाइव एमसीक्यू लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन और एप्टीट्यूड के क्वेश्चन यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेंगे। और अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। आपको करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पे देखिए रजिस्टर टू कॉन्टेस्ट पे क्लिक करना होगा। रजिस्टर टू कॉन्टेस्ट पे जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको अपने जो भी यहाँ पे अकाउंट है उससे लॉगिन कर लेना है, जैसे जीमेल अकाउंट से लॉगिन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को जिस जिस कंपनी में यहाँ पे हिस्सा लेना है, सपोज अगर आप चाहें तो आप इन पांचों कंपनी में अगर एलिजिबल है, अप्लाई करना चाह रहे हैं तो इसे सेलेक्ट करके सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लीजिएगा। एक बार सेव एंड कंटिन्यू अगर आप यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं दोस्तों तो इसके बाद मैं आपको बता दूं कि आपको टेस्ट में जरूर हिस्सा लेना है और इस टेस्ट में अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हैं तो इन कंपनियों में आप लोगों को प्लेसमेंट मिल सकती है। तो इसका जरूर हिस्सा बनिएगा, मिस मत करिएगा दोस्तों। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका हिस्सा ले पाए। Thank you so much दोस्तों।